Hello students, welcome back. आज हम लोग बात करेंगे Credit Creation के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टू मार्क्स में डिस्कस करेंगे इसको कि टू मार्क्स में आपको कैसे लिखना है। तो Reserve Bank of India produce money while commercial bank increase the supply of money by creating demand deposit in the process of giving loan. तो देखिए, रिजर्व बैंक के संग क्या है, रिजर्व बैंक नोट प्रिंट करती है। या आप लोग जानते हैं कि जो नोट जितना भी इशू होता है वो रिजर्व बैंक के थ्रू होता है। तो रिजर्व बैंक का काम क्या होता है कि नोट को प्रोड्यूस करना। तो जितना भी करेंसी नोट आप देखते हो वो सब प्रिंट करने का काम रिजर्व बैंक का होता है। तो रिजर्व बैंक उतना गोल्ड रखती है अपने पास और उतने रुपए की जो करेंसी होती है उसको मार्केट में प्रिंट करके देती है। तो इसीलिए हम लोग इशू ऑफ नोट्स की जब बात करते हैं तो हम बोलते हैं कि रिजर्व बैंक के पास मोनोपोली है नोट इशू करने की, ठीक है। तो आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है कि किसके पास मोनोपोली नोट इशू करने का, तो आप बताओगे आरबीआई के पास है, सेंट्रल बैंक के पास है। मतलब आरबीआई जो है उसको सेंट्रल बैंक भी हम बोलते हैं। तो रिजर्व बैंक का काम है नोट को प्रोड्यूस करने का। तो अब Commercial Bank का काम क्या है? Commercial Bank का काम है कि जो मनी का सप्लाई है वो बढ़ाए। तो मनी का सप्लाई कैसे बढ़ेगा, मार्केट में डिमांड मनी की कैसे आएगी, तो उसके लिए जो Commercial Bank है वो लोन बांटती है। लोन आप देखते होगे टीवी पे ऐड आता है लोन के लिए कि होम लोन लीजिए, इतना इंटरेस्ट लगेगा, इतना कम इंटरेस्ट लगेगा। और प्लस आप पेपर में भी ऐड देखते होगे, बहुत सारे होम लोन के ऐड आते हैं, अलग-अलग टाइप्स के लोन के ऐड आते हैं, ठीक है। एजुकेशन लोन के एग्जांपल्स आते हैं, मतलब एड्स आते हैं। तो ये सब क्या है, ये एक तरीके से Commercial Bank ऐड करती है कि ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स आएँ और लोन लें, ताकि मनी का जो सप्लाई है वो बना रहे। तो यही जो लोन, जो लोन को क्रिएट करती है Commercial Bank, इसी को हम बोलते हैं credit creation. This is called money creation और Credit Creation. तो Credit Creation यही होता है कि जो क्रेडिट को मार्केट में फैला रही है Commercial Bank, ताकि मनी का सप्लाई बना रहे, क्योंकि जितनी नोट वहाँ से प्रिंट हो रही है वो मार्केट में सर्कुलेट होती रहे। तो इस सर्कुलेट होने का काम जो है वो Commercial Bank करती है। और कैसे करती है, लोगों को मोटिवेट करके कि लोग लोन लें, ठीक है। तो यहाँ पे creating demand deposit in the process of giving loan. Giving loan मतलब यहाँ पे लोन बांटती है, कम इंटरेस्ट पे बांटती है, अलग-अलग स्कीम निकाल के बांटती है, ठीक है। आप जाओगे बैंक में देखोगे बहुत सारे अलग-अलग स्कीम्स होते हैं लोन लेने को लेके, कहीं पे इंटरेस्ट का रिबेट मिलता है, कहीं कुछ प्रॉफिट मिल रहा है, ठीक है। तो वो आपको अलग-अलग तरीके से लोन देने की कोशिश करते हैं। कोई क्रेडिट कार्ड आपको सेल कर रहा है, तो ये सब चीज़ें होती हैं कि किसी तरीके से आप लोन लीजिए, तब जाके Commercial Bank का फ़ायदा होता है। तो इसी को हम लोग Credit Creation कहते हैं, जो Commercial Bank क्रेडिट क्रिएट करती है मार्केट में, एक डिमांड क्रिएट करती है मनी का, इसी को हम लोग Credit Creation करते हैं।
तो बहुत ही सिंपल सेंटेंस में मैंने आपको समझाया है, इसी को आपको एग्जाम में लिखना है। टू मार्क्स के लिए बहुत ही अच्छा आंसर है। हमारे हिसाब से, हमारे हिसाब से कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर हो गया होगा। Thank you students. हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Thank you.